हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल टिप्स कुरू दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी स्टुडेंट्स के लिए एक इंपोर्टेंट इंफोर्मिशन आप मेंसे जो भी स्टुडेंट्स अपने जून 2021 T underestimate examinations के लिए अपियर करने जा रहे हैं जो की आपके exams आज 3 अगस्त से स्टार्ट हो रहे हैं सबसे पहले तो दोसो आप सभी students को आपके exams के लिए all the best आप अपने एक्जाम्स के लिए जाने से पहले एक बार अपनी होल टिकेट अपने मोबाइल में डाउनलोड करके जरूर चेक कर लिजिएगा कहीं ऐसा ना हुआ हो üst ऐसक अपने एक्जाम्स के लिए अपना होल टिकेट और आईडी कार्ड लेकर जाना ना भूले फ्रेंट्स आज की वीडियो में एक important information है उन सभी students के लिए जिनके area में curfew लगा हुआ है जिनके यहां lockdown लगा हुआ है तो दोस्तो आपके regional centers की तरफ से भी इसी type की एक पहल की जानी चाहिए जिससे आपको आपके examinations के लिए कोई भी problem ना हो दोस्तो वीडियो को like कर देना, like करने के साथ-साथ वीडियो को अपने friends के साथ में share कर देना आप अगर channel पे पहली बार आ रहे हैं तो channel को भी subscribe कर लेना, subscribe करके पास में notification bell icon को press करना ना भूले ताकि आपको भी इसी तरह के latest updates मिलते रहें friends directly चलते हैं उसी information पे ये information रिलीज की गई है इमफाल regional center की तरफ से इमफाल regional center के जो भी students अपने examinations के लिए जाएंगे दोस्तो मनिपूर में curfew की situation है जिसकी वज़े से इमफाल RC की तरफ से ये notification जारी किया गया है आप यहाँ पे देख सकते हैं curfew relaxation for IGNU official and learners for IGNU time and examination June 2021 from 3rd August to 9th September 2021 तो आप इसको click करके और पढ़ भी सकते हैं इस letter को DGP मनिपूर और साथी All District Magistrates of मनिपूर इनको address किया गया है साथी इसकी copy कहां कहां बेजी गई है वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं तो दोस्तो इसमें clearly mention किया गया है कि जो भी students IGNU के हैं अगर वो अपना ID card और अपना whole ticket दिखाएंगे तो आपको आपके examinations के लिए curfew के time पे relaxation दे दिया जाएगा आपके लिए कोई भी rock talk नहीं रहेगी इसी तरीके से दोस्तो बाकी जितने भी area जहाँ पे lockdown लगा हुआ है तो वहाँ के regional centers को भी इसी तरह की पहल करनी चाहिए इसी तरह का एक notification उनके सरकार को भेज़ देना चाहिए तो ये infall regional center की तरफ से काफी अच्छा कदम लिया गया है आप में से जो भी students infall regional center से belong करते हैं आप इस letter को download कर लिजे अगर आपको कहीं पे भी कुछ भी problems होती है आपको अपने examination center जाने के लिए पहुंचने के लिए कोई problem होती है ये रास्ते में कोई रोक टोक तो आप इस letter को दिखा सकते हैं यहाँ पे इस letter में आपके examination के लिए clearly बताया गया है कि 3 अगस से 9 सितमबर तक आपके exams connect किये जाएंगे सुबह की shift और श्याम की shift में facebook और whatsapp groups में ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दिजिए so that जो भी students in fall regional center के हैं जो भी students manipur के हैं वो इस notification को check कर ले और अपने exams के लिए easily पहुंच पाएं दोस्तो चैनल पे आप अगर पहली बारा आ रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लिजे subscribe करके पास में notification bell icon को प्रेस करना ना भूले थैंक यू फ्रेंड्स कीप वाचिंग टिप्स गुरू